पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने आज जोशीमठ को लेकर एक घंटे का मौन उपवास रखा है। उनका ये कहना है कि सरकार मुआवजा राशि वहां के लोगों को नहीं दे रही है और धवस्तीकरण का काम शुरू कर दिया। रावत जी, क्या सरकार सुन नहीं पा रही है, संवेदनहीन हो गई है जो आपको मौन व्रत रखना पड़ा?
ये गांधी जी के पास आकर मौन व्रत रखने की आवश्यकता इसलिए पड़ी, कल हम मुख्यमंत्री से मिले थे, पूरी कांग्रेस मिली थी, और हमने उनसे साफ कहा था कि भाई ये बुलडोजर तब इस्तेमाल करिए आप जब आप मुआवजे का लोगों के भावना अनुरूप उसकी घोषणा कर दीजिए, क्या मुआवजा देंगे, क्या लोगों को ये तो मालूम पड़े मेरी ज़िंदगी की पूंजी टूट रही है, उसका मुझे मिलेगा क्या। आप खुद ही नहीं रहे और आपने अपने सचिव को भेजा, हम आभारी हैं वहाँ, लेकिन सचिव ने कह दिया डेढ़ लाख रुपया अंतरिम मुआवजा देंगे और किस तर्ज पर मुआवजा दिया जाएगा शेष, उसके विषय में कुछ बातचीत नहीं। और इसलिए हमने तय किया आपस में कि 24 घंटे का समय दो सरकार को, उसके बाद कांग्रेस डायरेक्ट एक्शन में आएगी और हम जो क्या करना है, गिरफ्तारियां देनी है, चक्का जाम करना है, मुख्यमंत्री के घर पर आवास पर उपवास करना है, क्या करना है, क्योंकि हम चाहते थे सरकार का पूरा ध्यान जो है जोशीमठ की आपदा की स्थिति के समाधान में लगे। लेकिन जब सरकार असंवेदनशील निर्णय लेगी, मानव मानवतापूर्ण निर्णय नहीं लेगी, मानवीय बिंदुओं को बिल्कुल नकारेगी, तो फिर हमको जो है विपक्ष के तौर पर जो हमारा कर्तव्य है हम उस कर्तव्य को पूरा करें।
तो आपको लग रहा है कि विस्थापन से लेकर तमाम चीज़ों को जो एक बेहतर मैनेजमेंट सरकारों को करने चाहिए वो नहीं हो पाया है। चाहे हम विस्थापन की बात करें, लोग छह सौ से ज़्यादा परिवार वहाँ पर लोग बेघर होने जा रहे हैं, लेकिन विस्था
आपने साढ़े सात सौ आठ सौ घरों में दरारें आ गई हैं। आपने अभी तक तीन दर्जन लोगों को भी जो है कहीं अस्थाई एक एक होटल के कमरों में नहीं रखा है। आपने एक पंद्रह दिन बीत गए हैं, कहीं यदि फैब्रिकेटेड हाउस की कॉलोनी भी बनाते, टेंट कॉलोनीज भी बनाते, वहाँ वहाँ टॉयलेट इत्यादि भी पहुँचाते, सब पहुँचाते, तो लोगों को सुरक्षित बसाने की कोई जगह तो बन गई होती, उस पर आपने कुछ नहीं किया। जोशीमठ के बगल पर नया जोशीमठ बनाने के लिए हमने कहा भाई जगह इंगित कर लो, आप देख करके अभी तक ये निर्णय नहीं कर पाए हैं कि आपके पास कितनी ज़मीन है वहाँ, आप वो निर्णय नहीं कर पाए हैं, आप ये निर्णय नहीं कर पा रहे हैं। आपके पास दो मॉडल मौजूद हैं मुआवजे के, बद्रीनाथ मॉडल है, केदारनाथ मॉडल है। आप किस मॉडल के मुआवजा देंगे जोशीमठ के लोगों को, आप उस सिद्धांत को तय नहीं कर पा रहे हैं। एडहॉक राशि पहले आप चार हज़ार रुपया करते हैं, फिर आए तो फिर पाँच सौ पाँच हज़ार कहते हैं, अब आप डेढ़ लाख आए हैं। अब आप अंदाज लगाइए तो इसका मतलब है सरकार स्थिति की गंभीरता को नहीं समझ रही।
मुख्यमंत्री जी तो कह रहे हैं कि कांग्रेस राजनीति कर रही है, ये राजनीति का वक्त नहीं है, सबको एक साथ मिलकर सुझाव देने चाहिए ताकि हम बता।
अरे कल उनके पास खड़े होने तो गए हम, पूरी कांग्रेस उनके साथ खड़ी रही है, और जहाँ गए हम तो एक पाँव में खड़े होने के तैयार हैं, करे तो सही, लेकिन वो भी तो खड़े हों, वो भी तो लोगों की भावनाओं को समझें।
केवल ये कहने के लिए कि राजनीति कर रही है। इसीलिए एक बात बताइए, इसको हम दिन भर के धरने में भी बदल सकते थे और चीज़ों में बदल सकते थे, लेकिन हम जो है इसीलिए सांकेतिक तरीके से अपना विरोध प्रकट करके बता रहे हैं भाई ये गलत हो रहा है। ये क्या ये कर्तव्य भी नहीं करें?
कल कल क्या कहा मुख्यमंत्री जी ने?
क्या ये चाहते हैं कि विपक्ष मौन रहे, इसीलिए हमने मुंह बंद रखा, हमने माइक का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि हम जानते हैं कि भाजपा का प्रचार तंत्र दूसरों को बदनाम करने में काफ़ी सिद्धहस्त है।
मुख्यमंत्री जी ने कल क्या आश्वासन दिया, क्या डिमांड रखी थी आपने, क्या कहा उन्होंने?
कल तो बहुत अच्छे, और मैं मैं तो दोनों बात जानता हूँ कि एक बड़े अच्छे व्यवहारिक मुख्यमंत्री हैं, एक संवेदनशील मुख्यमंत्री हैं, लेकिन ये कौन सी ताकत है जो मुख्यमंत्री की संवेदना को कैद में रखे हुए है, ये मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ। वो जोशीमठ के मामले में जो है संवेदनशील नहीं दिखाई दे रहे हैं। मुझे दुख है हमारे सीएम के लिए इस बात को कहने में।
धन्यवाद सर ABP Ganga से बातचीत करने के लिए। आप थे पूर्व मुख्यमंत्री harish rawat जी, जिन्होंने एक घंटे का मौन उपवास रखा। उनका कहना है कि सरकार जोशीमठ में तमाम जो दिक्कतें पैदा हो रही हैं, वहाँ पर तमाम लोगों के जो घर गिर रहे हैं, होटल गिर रहे हैं, उनको लेकर मुआवजा जो राहत राशि है वो ठीक प्रकार से नहीं दे रही है, उसको लेकर मौन उपवास रखा है। और कल से बड़े आंदोलन की चेतावनी भी कांग्रेस ने दी है। देहरादून से हम निशान चौहान के साथ पंकज राणा, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।